भाव सात महीने के निचले स्तर पर पहुंच गए हैं। अब ये गिरावट क्यों देखी जा रही है? इस गिरावट के पीछे की बड़ी वजह क्या है?
बजट से पहले औंधे मुंह गिरे सोने व चांदी के दाम, सोना व चांदी खरीदने वालों की बल्ले बल्ले। यदि आपको भी शादी विवाह के लिए सस्ता सोना चाहिए तो अब देर न करें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सोना चांदी के भाव लाइव में। दोस्तों, यदि आप भी सस्ता सोना खरीदने का इंतजार काफी दिनों से कर रहे थे और आपको शादी विवाह के लिए सोने के गहने बनवाने हैं या फिर आपको सोने में निवेश करना है तो आपके लिए वो शुभ घड़ी आ गई है, क्योंकि सोने व चांदी के दामों में आखिरी कारोबारी दिवस जोरदार गिरावट देखने को मिली है और सोना इस हफ्ते ग्यारह सौ रुपए से ज्यादा सस्ता हो गया है। चलिए जान लेते हैं आखिर सोना क्यों सस्ता हुआ है, वहीं इस हफ्ते सोने के दाम कितने हजार रुपए गिरे हैं। साथ ही आपको बताएंगे आज 18 कैरेट, 22 कैरेट और 24 कैरेट के हिसाब से सोने के ताजा भाव क्या हैं। लेकिन उससे पहले रोजाना सोने व चांदी के ताजा भाव पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करके ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। दोस्तों, देखा जाए तो लगातार मांग में कमी के चलते सोने व चांदी के दामों में सुस्ती देखने को मिल रही है और इस सप्ताह आखिरी कारोबारी दिवस सोने के दामों में जोरदार गिरावट आई है। वहीं चांदी भी पच्चीस सौ रुपए से ज्यादा सस्ती हुई है, क्योंकि आज एक ग्राम चांदी का भाव अठासी रुपए अट्ठानबे पैसे है, आठ ग्राम चांदी का भाव सात सौ ग्यारह रुपए छियासी पैसे है, दस ग्राम चांदी का भाव आठ सौ नवासी रुपए तिरासी पैसे है, सौ ग्राम चांदी का भाव आठ हजार आठ सौ अट्ठानबे रुपए तीन पैसे है। वहीं आज एक किलो चांदी का भाव अठासी हजार नौ सौ तिरासी रुपए है। आप लोग सोचेंगे चांदी के दाम तो फिर वैसे आ गए, आखिर सस्ता क्या हुआ है। आपको बता दें पिछले सप्ताह चांदी के दाम बानबे हजार रुपए को पार कर गए थे, लेकिन आज एक किलो चांदी का भाव अठासी हजार नौ सौ तिरासी रुपए है। आखिरी कारोबारी दिवस एक किलो चांदी में पच्चीस सौ रुपए से ज्यादा चांदी सस्ती हुई है। तो यदि आप चांदी खरीदना चाहते हैं तो आपके लिए सुनहरा अवसर है। साथ ही दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे वर्तमान समय में आज आपके शहर में एक तोला सोने का ताजा भाव क्या है। चलिए अब जान लेते हैं आज अट्ठारह के रेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। आज भारतीय सराफा बाजार के अनुसार अट्ठारह के रेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव उनसठ सौ बत्तीस रूपए है और दस ग्राम सोने का भाव उनसठ हजार तीन सौ बीस रूपए है। अब आपको बता दें आखिर सोना क्यों सस्ता हो रहा है। सोने के जानकारों का मानना है, एक तो शादी विवाह के सीजन अब समाप्त हो गए हैं और ऐसे में लगातार सोने की मांग में कमजोरी देखी जा रही है, जिसके चलते सोने व चांदी के दामों में अब गिरावट आ रही है, क्योंकि हिंदू धर्म के अनुसार अभी कुछ दिन पहले ही शादियों का सीजन समाप्त हुआ है। अभी तक शादियों का सीजन चल रहा था, जिसके चलते लगातार सोने व चांदी की मांग देखी जा रही थी और सोने व चांदी के दाम ऊपर गए थे। लेकिन आपको बता दें अब फिर से सोने व चांदी के दाम नीचे आ रहे हैं, क्योंकि शादियों का सीजन समाप्त हो चुका है। वहीं डॉलर में लगातार गिरावट आ रही है, जिसके चलते भी सोने व चांदी के दाम गिर रहे हैं। जानकारों का ये भी कहना है, यदि आपको सस्ता सोना खरीदना है तो कम से कम अभी आपको एक सप्ताह का और इंतजार करना चाहिए, क्योंकि बजट जैसे ही पेश होगा यदि सरकार उस पर ड्यूटी घटाती है तो सोने व चांदी के दामों में अभी और ज्यादा गिरावट आएगी, क्योंकि आप देख रहे हैं आखिरी कारोबारी दिवस सोने में भी जोरदार गिरावट आई है। वहीं बजट में सरकार ड्यूटी घटाएगी तो लगभग सोने के दाम छह से सात हजार रूपए तक कम हो सकते हैं। चलिए जान लेते हैं आज 22 कैरेट के हिसाब से सोने के ताजा भाव क्या हैं। आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव इकहत्तर सौ अड़तालीस रूपए है। आठ ग्राम सोने का भाव सत्तावन हजार एक सौ चौरासी रूपए है। दस ग्राम सोने का भाव इकहत्तर हजार चार सौ अस्सी रूपए है। सौ ग्राम सोने का भाव सात लाख चौदह हजार आठ सौ रूपए है। दोस्तों देखा जाए तो सोने के दामों में जोरदार गिरावट आई है। आखिरी कारोबारी दिवस 10 ग्राम में सात सौ बीस रूपए सोना सस्ता हुआ था। वहीं इस सप्ताह एमसीएक्स पर सोने के दामों में ग्यारह सौ रूपए से ज्यादा की गिरावट आई है और बजट के बाद अभी सोना और सस्ता होगा। चलिए अब जान लेते हैं आज 24 कैरेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। उससे पहले दोस्तों कमेंट में आप अपने शहर का नाम जरूर लिखें ताकि सोने के दाम और गिरे तो हम वीडियो के माध्यम से आप सभी को बता सके कि आपके शहर में सोना सस्ता हो गया है। वहीं आज 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव तिहत्तर सौ चौबीस रुपए है। आठ ग्राम सोने का भाव अट्ठावन हजार पाँच सौ बानबे रुपए है। दस ग्राम सोने का भाव तिहत्तर हजार दो सौ चालीस रुपए है। सौ ग्राम सोने का भाव सात लाख बत्तीस हजार चार सौ रुपए है। चलिए अब जान लेते हैं आज भारत के कुछ प्रमुख शहरों में सोने के ताजा भाव क्या हैं। आज चेन्नई में एक तोला सोने की कीमत बहत्तर हजार नौ सौ नब्बे रुपए है। मुंबई में आज एक तोला सोने की कीमत बहत्तर हजार आठ सौ बयालीस रुपए है। दिल्ली में आज एक तोला सोने की कीमत बहत्तर हजार नौ सौ नब्बे रुपए है। कोलकाता में आज एक तोला सोने की कीमत बहत्तर हजार नौ सौ नब्बे रुपए है। केरल में आज एक तोला सोने की कीमत बहत्तर हजार पाँच सौ पचहत्तर रुपए है। बेंगलुरु में आज एक तोला सोने की कीमत बहत्तर हजार आठ सौ नब्बे रुपए है। लखनऊ में आज एक तोला सोने की कीमत बहत्तर हजार नौ सौ नब्बे रुपए है। पटना में आज एक तोला सोने की कीमत बहत्तर हजार नौ सौ बानबे रुपए है। कानपुर में आज एक तोला सोने की कीमत बहत्तर हजार नौ सौ नब्बे रुपए है। पंजाब में आज एक तोला सोने की कीमत बहत्तर हजार नौ सौ नब्बे रुपए है। हरियाणा में आज एक तोला सोने की कीमत तिहत्तर हजार रुपए है। रायपुर में आज एक तोला सोने की कीमत बहत्तर हजार नौ सौ अट्ठानबे रुपए है। झारखंड में आज एक तोला सोने की कीमत बहत्तर हजार सात सौ बयासी रुपए है। राजस्थान में आज एक तोला सोने की कीमत बहत्तर हजार आठ सौ बानबे रुपए है। साथ ही दोस्तों आपको बता दें जो ये भाव बताए गए हैं इस भाव से आपके शहर के भाव में हजार पाँच सौ रुपए का अंतर आ सकता है, क्योंकि शहरों में रोजाना भाव बदलते रहते हैं और हर घंटे भाव चेंज होते रहते हैं। तो सुनार भाई जो भी आपको ज्वेलरी देता है वो जो करंट रेट रहता है उसी भाव में देता है। तो आपको बता दें इन भाव से बस सौ दो सौ रुपए का अंतर आ सकता है। तो ये थी हमारे द्वारा दी गई आपको सोने व चांदी के भाव की जानकारी। यदि आपको वीडियो उपयोगी लगा हो तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें।